Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ओरिएंटेशन ऑफ द पेशेंट की पेशेंट को हमें क्या-क्या ओरिएंटेशन करानी होती है। तो सबसे पहले आप देखोगे फैसिलिटीज़ फॉर पेशेंट की पेशेंट के लिए क्या-क्या फैसिलिटीज़ वहाँ पे है, जैसे कि, अ, बहुत सारी फैसिलिटीज़ होती हैं कि हम जो है बेड को यूज़ कर सकते हैं अच्छे से, कि बेड का यूज़ कैसे कर सकते हैं, कैसे उसको अप डाउन कर सकते हैं, कैसे उसको उठाना है, या फिर जो भी वो कई सारे बेड्स होते हैं आजकल तो, जिन जैसे कि एयर फिलिंग बेड्स होते हैं जिसमें कि एयर फिल हो जाती है, एयर मैट्रेस वाले, तो इलेक्ट्रिक बेड्स होते हैं, काफ़ी टाइप के बेड्स होते हैं, तो उनके प्रॉपर यूजेस कैसे उनको यूज़ करना है। उसके बाद जो भी बाथरूम है उसकी, उसमें शावर है, या फिर जो हॉट वर्ल्ड कोल्ड वाटर कैसे आता है उसकी क्या अवेलेबिलिटी है, क्या बेल सिस्टम है, इमरजेंसी के लिए बुलाना है तो कॉल सिस्टम क्या है, टेलीविज़न का रिमोट वगैरह, मतलब जो भी फैसिलिटी उसके रूम में हम या फिर रूम से बाहर उसको जो प्रोवाइड करा रहे हैं वो सारी आती है फैसिलिटी फॉर द पेशेंट के अंदर। उसके बाद आता है use of the equipment available for use like TV, phone. इसमें वही जैसे कि अभी बताया कि टीवी का रिमोट कहाँ पे रखा है, कैसे उसको यूज़ करना है, कैसे कंट्रोल करना है, क्या बेल सिस्टम है, कैसे आप जो है डॉक्टर मतलब बुला सकते हो, ठीक है, कॉल कर सकते हो इमरजेंसी में, नर्स को कैसे बुला सकते हो, वो सारी चीज़ें। उसके बाद educate and respect to the hospital policies, मतलब with respect to the hospital policies. तो पेशेंट को जो है हमें हॉस्पिटल के जो भी पॉलिसीज़ होते हैं उनके रिगार्डिंग बताना होता है कि आप यहाँ पे स्मोकिंग नहीं कर सकते, विजिटर्स का पॉलिसी टाइम, मतलब विजिटर किस टाइम आके आपसे मिल सकते हैं, जो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं वो कब आपसे मिल सकते हैं। उसके बाद आता है पेशेंट राइट्स। पेशेंट राइट्स के बारे में बता सकते हैं कि उसको अपने, अ, मतलब पेशेंट को पता होना चाहिए कि उसका क्या ट्रीटमेंट चल रहा है, उसकी क्या डिजीज़ कंडीशन है, जो भी पेशेंट के राइट होते हैं उसको सारा डाटा पता होना चाहिए, क्या उसके वाइटल साइंस है, हर एक काम उसका टाइम टू टाइम होना चाहिए, उसको एजुकेट, अ, सॉरी एडुकेट अमाउंट में उसको ट्रीट मेडिकेशन जा रही है या नहीं है, अच्छे से उसका मेंटेन करके रखना, तो वो सारा होता है पेशेंट के राइट्स के रिगार्डिंग, ठीक है। उसके बाद आता है एक्सपेक्टेड लेंथ ऑफ स्टे। हमें एक पेशेंट को बता देना होता है कि जब भी उसका एडमिशन हो रहा है तो कितने दिन उसका ट्रीटमेंट चलेगा, कितना टाइम पीरियड लगेगा कि उसको हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा, तो वो सारी चीज़ों को मैनेज करके जो चलना होता है उसको पहले से बताना होता है। उसके बाद अबाउट हॉस्पिटल रूटीन, हॉस्पिटल के रूटीन के बारे में हमें पेशेंट को बताना होता है। हर एक हॉस्पिटल का डिफरेंट डिफरेंट टाइमिंग्स होता है। अगर हम बात करें ड्रग्स की या फिर मेडिकेशन का जो इंसर्जन होता है तो वो हॉस्पिटल्स में मोस्टली तीन टाइम होता है। एक मॉर्निंग में near about eight to nine, उसके बाद होता है आफ्टरनून में टू ओ क्लॉक के आसपास, और उसके बाद एक नाइट की जो है डोज की जाती है अबाउट एट ओ क्लॉक के आसपास। तो वो सारा रूटीन हमें जो है पेशेंट को बताना होता है। उसके बाद डॉक्टर्स का क्या टाइम है, कब डॉक्टर्स ओरिएंटेशन के लिए आएंगे, क्या मेडिकेशंस और कैसे डॉक्टर्स जो है उनको ट्रीट करेंगे, क्या क्या चीज़ें डॉक्टर्स उनमें चेक करते हैं, वो सारी चीज़ें हमें पेशेंट को बतानी होती हैं। उसके साथ साथ जो भी अगर उनका लंच टाइम है, अगर कोई भी लंच हॉस्पिटल उन्हें प्रोवाइड कर रहा है तो किस टाइम उनका खाना आएगा, किस टाइम जो वो चीज़ उनको प्रोवाइड की जाती है, वो सारी चीज़ें भी हमें पेशेंट को बतानी होती हैं। और और भी जो भी हॉस्पिटल से रिलेटेड रूटीन्स होते हैं कि अगर उनको कोई आ, ऐसा इन्वेस्टिगेशन उनको लग रहा है वो कराना है तो वो हमें सुबह ही इन्फॉर्म करें। मतलब जो भी रिक्वायर्ड जो भी हॉस्पिटल का मेन रूटीन होता है वो हमें पेशेंट को बता देना होता है। तो ये सारी चीज़ें आती हैं जब भी हम एक पेशेंट को ओरिएंटेशन कराते हैं कि फैसिलिटीज़ क्या हैं, कैसे इक्विपमेंट का यूज़ है, क्या पॉलिसीज़ हैं, क्या पेशेंट के राइट हैं, क्या लेंथ ऑफ स्टे है और क्या हॉस्पिटल का रूटीन है, वो सब हमें पेशेंट को बताना होता है।